Hey guys, welcome back. और आज मेरा रूम का हर पूरा कबड़ा हो चुका है क्योंकि आज मेरा इंस्टाग्राम का ब्रांड का सूट है। बहुत ही इमरजेंसी में मुझे सूट करना पड़ रहा है क्योंकि सामने फेस्टिवल है। सो ब्रांड का बहुत सारा कॉल पे कॉल आ रहा था, तो आज मैं कर रही हूँ। वैसे मैं इस टाइम मीशो और अमेज़न के साथ कोलैब कर रही हूँ। So I am so happy, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने सोचा भी नहीं था इतना, बट जो भी होता है अच्छा ही होता है। और आज ना मौसम ने ऐसा पलटी मारी कि सनलाइट आ रहा है, कभी-कभी नहीं आ रहा है, पर काम तो मुझे करना ही पड़ेगा कैसे भी करके है, क्योंकि आज तो कोई चीज़ मुझे रोक नहीं सकता है। और क्या है ना, ब्रांड के साथ आप जब कोलैब में करते हो, काम करते हो, तो उन लोगों को भी टाइम से हर एक चीज़ देना पड़ता है ताकि उन लोगों का भी कोई भी काम रुका ना हो। और वैसे भी करना तो पड़ेगा ही। और अभी तो सबसे अच्छी बात है कि जो मैं ब्रांड के साथ काम करती हूँ वो लोग इतने स्वीट है, बहुत कोऑपरेट करते हैं। मैं कुछ समझती नहीं हूँ तो लोग समझाते भी हैं। मुझे एक दो मैसेज मैंने यूट्यूब में तो आ, आया था, पर इंस्टा में बहुत सारा मैसेज आता है, डीएम आता है। मुझे समझ में नहीं आता आप लोग कहाँ से ऐसा वीडियो देखते हो या फिर क्या सुनते हो। आपको क्यों कांटेक्ट करना पड़ेगा? आप खुद काम करोगे, अच्छा काम करोगे तो ब्रांड आपके साथ I mean contact करेगा। आप क्यों करोगे? और आप अगर करोगे तो ब्रांड आपके साथ क्यों काम करेगा? मतलब आप फालतू हो, आपका कुछ मतलब वैसा कुछ दम ही नहीं है आपका वीडियोस में, कंटेंट में, तभी तो आप ब्रांड के पीछे भाग रहे हो ना। I mean क्यों, किस लिए? काम पे फोकस करो ना, कंटेंट अच्छा बनाओ, अपने आप ब्रांड आपके पास आएगा। सिंपल सी बात है। इसमें कोई मतलब मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं कैसा किस टाइप का आप लोग वीडियो देखते हो और कौन क्या किस टाइप का कंटेंट शेयर करता है। पर मेरा जो एक्सपीरियंस है भाई, मुझे उतना नहीं पता है, एक साल ही हुआ है इंटरनेट यूज़ कर रही हूँ। आप लोगों को लगेगा कि कौन सा गांव से आई है, ऐसा कोई बात नहीं है। मेरा खुद का पैसा जब मैंने अर्न करना शुरू किया, फिर देखा कि हाँ सब कुछ ठीक है, तभी मैंने यूट्यूब इंस्टाग्राम मैंने ज्वाइन किया, तभी मैं इंटरनेट पे आई। उससे पहले मेरा पढ़ाई, मेरा जॉब, मेरा करियर, मैं अपना ज़िंदगी संवारने में बिज़ी थी, क्योंकि इंटरनेट पे नाच गाना करके कुछ भी करो उसके लिए भी पैसा लगता है। आपका शौक को आपको मतलब पालने के लिए भी आपके जेब में पैसा होना चाहिए। मैं वो बंदी हूँ जो छोटा से ही दिमाग में बैठा लिया था कि कुछ भी करोगी समरीन, अपने पैसे से करना, अपने पापा के पैसे से नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा पापा के पास क्या नहीं है, मैं मेरा बेड पे खाना आएगा, राज रानी के जैसा मैं अपना लाइफस्टाइल बिता सकती हूँ, पर वो मेरा पापा का है। कोई अगर बोलेगा कि ये एक फ़ोन मेरा पापा अगर देगा तो मैं तो बोलूँगी ना कि मेरा पापा ने दिया है। पर आज समरीन अपने पैसे से फ़ोन लेती है तो क्या बोलती है, समरीन ने अपने पैसे से फ़ोन लिया है। तो दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक होता है सेल्फ रिस्पेक्ट जो किस कोई आपको इंसल्ट करता है तो वैसा टाइप का लगता है। एक होता है सेल्फ रिस्पेक्ट जो आप खुद से अर्न करते हो, तो ये मेरा अर्निंग है। तो मेरा फोकस था कि मैं पहले अपना करियर को संभाल लूँ, पहले अपना जॉब कर लूँ, पढ़ाई कर लूँ, इधर उधर मैं भटकूँ ना। और मैंने बहुत ही ट्यूशन वगैरह पढ़ाने के बाद बहुत लेट मैंने फ़ोन लिया, मुझे ये सारे चीज़ के बारे में पता चला। और मैं पूरा बहुत भोदू थी इंटरनेट के बारे में क्योंकि मुझे पता नहीं था। मेरा रूममेट लोग टिकटॉक के टाइम पे भी टिकटॉक बनाते थे, मुझे पता था कि ये सारी चीज़ है, पर मेरे पास फ़ोन नहीं था भाई, <laughs> क्योंकि मेरा पापा ने दिया नहीं था। मेरा पापा बहुत ही स्ट्रिक्ट था, मेरा पापा को पता था कि फ़ोन देना, पैसा खर्चा करना, वो कट टू कट मेरे को पैसा देते थे कि पूरा दिन में मेरे को हंड्रेड रुपीज़ मिलता था, ब्रेकफास्ट का, लंच का, डिनर का। क्योंकि कुछ लोग होते हैं ना, घर वालों को कान में डालते हैं कि बाहर पढ़ रही है, बेटी है, बिगड़ ना जाए, तो इसीलिए पापा ऐसा करते थे। और हाँ, कुछ टाइम से मुझे रिसीव हो रहा था कमेंट कि थोड़ा सा बजट फ्रेंडली ऑयली स्किन के लिए मैं सनस्क्रीन बोलूँ तो एक्वालॉजिका का एक पिंक वाला लेना, इससे आपका स्किन बहुत हाइड्रेट रहता है, पिंपल्स नहीं निकलता है। सो ये बहुत अच्छा बजट फ्रेंडली है। एक्वालॉजिका का सनस्क्रीन, विस केयर का सनस्क्रीन, डॉक्टर सेट का सनस्क्रीन, फिर भी और, और भी बहुत सारा ब्रांड है, याद नहीं आ रहा है। हाँ, डॉट एंड की का सनस्क्रीन, ये सारी चीज़ बजट फ्रेंडली भी है, अच्छा भी है, तो आप लोग यूज़ कर सकते हो। और आज ना मैं थोड़ा सा ऑयलिंग भी करूँगी क्योंकि हेयर में मेरा ऑयलिंग ऐसा नहीं है कि नीड होता है तभी करती हूँ, कभी-कभी स्ट्रेस हो जाता है या फिर सर में थोड़ा सा पेन होता है तब भी मैं कर लेती हूँ। वैसे बचपन से मैं बहुत ज़्यादा मैं मस्टर्ड ऑयल लगाती थी क्योंकि मेरा दादी लगा के देती थी, क्योंकि मैं तो अपने दादी के पास रहती थी ना। मेरी दादी, मेरी खूबसूरत सी दादी इतनी ज़्यादा मोहब्बत करती थी मुझसे और मैं भी इतना ज़्यादा उनसे मोहब्बत करती थी बेइंतहा कि मैं अपने अम्मी अब्बू के साथ ज़्यादा नहीं रहती थी, मैं अपना दादी के पास मुझे रहना था। दादी इंतकाल होने के बाद मैं गांव जाना छोड़ दिया क्योंकि हिम्मत ही नहीं हुआ मुझे। एनीवेज, इस बारे में बात नहीं करते। सो, मेरा ना जो हैंग करना था फ्लावर पॉट वो ना टूट गया है क्योंकि उसका जो भी था वो निकल गया है, जो ग्लू था ना वो निकल गया है। और घर का वैसे छोटा मोटा काम के लिए मैं मिस्त्री वगैरह को नहीं बुलाती हूँ, मुझे आता है और मैं कर लेती हूँ। और आना भी चाहिए ताकि इमरजेंसी में आप खुद कर सको। ऑल टाइम सर्विसिंग के लिए तो सब कुछ अवेलेबल नहीं होता है ना। छोटा मोटा काम के लिए भी कोई भी मिस्त्री को घर पे बुलाओगे ना, वो पैसा बहुत लेता है एंड थोड़ा बहुत भी काम होगा फिर भी वो फाइव हंड्रेड से नीचे एक पैसा नहीं लेता है। तो इसीलिए मैं क्या करती हूँ कि मैं अपना घर पे ही मैं सारी चीज़ें कर लेती हूँ जो मुझे आता है एंड हर एक चीज़ आना भी तो चाहिए ना।
मैं फ्रेश हो गई, घर को भी पूरा साफ़ कर लिया, नहा धो के एकदम फिट फाट हो गए, रेडी भी हो चुकी है। और मैं भांगड़ा डांस क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। ये जो मेरा ड्रेस है ना, ये चार साल पुराना है और अभी तक मुझे फिट हो रही है, मतलब खुशी की ही बात है। अगर आप अच्छा दिखते हो ना, you look good तो you feel good, आपका एक कॉन्फिडेंस अलग होता है, आपको अच्छा लगता है अपने आप को जब इम्प्रूव दिखते हो आप। और जब पीसीओडी, पीसीओएस या फिर कोई भी हार्मोनल प्रॉब्लम होता है ना, तो खुद को मेंटेन करना ना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। पर हेल्दी लाइफस्टाइल, आपका डिसिप्लिन अगर हो तो नामुमकिन जैसा कुछ होता ही नहीं है। तो Samrin भी बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि मैंने अपने ऊपर बहुत मेहनत किया है और अभी उतना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जस्ट अपना हेल्दी लाइफस्टाइल के वजह से अच्छा सब रहता है और मेंटेन ही रहता है। वैसे तो इंस्टाग्राम में मेरी जितनी सारी सिस्टर है जो मुझे मैसेज करती है, मतलब मतलब प्रॉब्लम शेयर करती है, क्योंकि कमेंट में नहीं कर सकती है, पर्सनल कुछ बातें होती है, उनमें से एक जो सिस्टर थी उनका एक बात मुझे बहुत अच्छा लगा, वो मैं आप लोगों से शेयर करूँगी, बट नाम नहीं लूँगी because without permission नाम लेना ठीक नहीं होगा। बट उन्होंने एक चीज़ बोला कि वो मेरे वीडियो देख के मोटिवेट हो रही है और अपने आप को वो पुश कर रही है कि वो अपना हेल्दी लाइफस्टाइल को वो फॉलो कर सके, बट वो बहुत ज़्यादा फूडी है, अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना चाहती है पर कर नहीं पा रही है, अपनी स्किन केयर करना चाहती है बट उतना सही से नहीं कर पा रही है, एंड वो जिम जाना चाहती है, अपना वेट लॉस करना चाहती है, वो कर नहीं पा रही है। पर वो जो मैसेज देखा ना, उनमें से उसका जो होप, मेरा वीडियो देख के किसी को होप मिलता है, अच्छा लगता है, तो ये बहुत बड़ा एक अर्निंग है। मैं कैसे आप लोगों को समझाऊँ। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का बहुत प्यार मिलता है। हर एक वीडियो में जब मेरा कमेंट आता है, आप लोग इतना अच्छा कमेंट करते हो, आप लोग बोलते हो कि Samrin ये चीज़ सीखा है, वो चीज़ सीखा है, तो सबको दिल से शुक्रिया। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आऊँ और मेरा कंटेंट देख के कुछ सीखो, ना कि ऐसे ही देख के टाइम पास करके चले जाओ। टाइम पास के लिए तो बहुत सारा चीज़ है, सीखने के लिए बहुत कम चीज़ है। मैं चाहती हूँ आप लोग सीखो और अपना लाइफ में अपने गोल्स को अचीव कर सको। साउथ सिटी मॉल में आ चुकी हूँ और कितना अच्छा डेकोर किया हुआ है, because सामने दुर्गा पूजा है, पार्किंग में भी डेकोर चल रहा था और हर तरफ एक वाइब ही अलग है। पूजा के टाइम पे बहुत अच्छा लगता है, पूरा कोलकाता में एक अलग ही वाइब रहता है एंड मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मैं बंगाली मुस्लिम हूँ, बंगाली फैमिली से मैं बिलोंग करती हूँ। मेरे आसपास में हर एक मोहल्ला, मेरे दोस्त रहा स्कूल के, हर कोई बंगाली ही तो है। एंड हम लोग जिस तरीके से हर एक फेस्टिवल को मतलब सेलिब्रेट करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। I love it. और मैं तनिष आई थी क्योंकि मैंने एक चीज़ पिकअप किया है, वो मैं आप लोगों के साथ बाद में शेयर करूँगी। थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना उसमें बाकी है, तो एक हफ़्ता बाद वो फिर से मुझे लेने आना पड़ेगा। और अब आ गई हूँ मैं miniso, जिसके लिए मैं इतना एक्साइटेड थी। मुझे आना था miniso, बहुत टाइम हो गया, कम से कम चार से पाँच महीना हो गया होगा मैं miniso नहीं आई थी। थोड़ा बहुत मतलब दो तीन सामान ही चाहिए था, बट miniso में आके आखिर भला कौन अपने आप को रोक पाएगा, क्योंकि miniso में क्यूट चीज़ें मिलती है जो अपने आप को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होती है। बट देखते हैं मैं क्या क्या आज अपना लेती हूँ और आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। miniso में आओ और टेडी को एक बार ना देखो, ऐसे कैसे हो सकता है। मुझे टेडी तो वैसे बहुत पसंद है, पर मैं कभी नहीं लेती हूँ। उसके पीछे एक रीज़न है। रीज़न यही है, इसकी जो आंखें होती है ना, रात के टाइम पे ऐसा लगता है कि मुझे घूर रहा है, इसके अंदर तो कोई भूत भूत तो नहीं है, ऐसा टाइप का मेरा दिमाग में आता है, इसलिए मैं नहीं लेती हूँ। घूमते घूमते ना मुझे ये वाला पेन दिखाई है ना, बचपन में मैं बहुत यूज़ करती थी क्योंकि इसमें ना बहुत सारे कलर आता है। और वैसे भी मेरा बचपना गया ही कहाँ। <laughs> सो, मेरा शॉपिंग हो चुका है। आज ना बहुत ज़्यादा रश था क्योंकि पूजा के टाइम है तो नॉर्मल सा बात है, शॉपिंग करने तो सब कोई आता है। और यहाँ पे मैं ना पॉपकॉर्न ले रही हूँ। यहाँ पे ना बहुत सारा फ्लेवर का पॉपकॉर्न मिलता है और बहुत टेस्टी रहता है। तो चाय के साथ मैं कभी-कभी लेके जाती हूँ, मैं खा लेती हूँ। और ये सारी चीज़ मीठा मीठा था तो मीठा तो मैं नहीं खाती हूँ, तो मुझे पसंद नहीं है। पर यहाँ पे चॉकलेट पॉपकॉर्न भी मिलता है। और मैं अपना शोरूम पे थोड़ा आ गई थी मोबाइल का, क्योंकि मुझे कवर चाहिए था फ़ोन के लिए, तो मैंने वो भी ले लिया है। अच्छा, कोलकाता से या फिर वेस्ट बंगाल से कौन-कौन वीडियो देखते हो मुझे थोड़ा कमेंट करके बताना, ताकि मुझे भी तो पता चले। Online shopping and offline shopping में बहुत फ़र्क है। ऑनलाइन में लोग आ रहे हैं, चीज़ें दे रहे हैं, अनबॉक्सिंग कर रहे हो, देख रहे हो, बात ख़त्म, उतना खुशी नहीं होती है कि ठीक है आई है नया चीज़। बट जब ऑफलाइन करते हो ना, लोगों को देखते हो, घूमते हो, अपने एक्सपीरियंस अलग होता है, खुशी अलग होती है। एंड मेरा जो फेस में अभी जो हैप्पीनेस देख रहे हो ना, जो खुशी देख रहे हो ना, इसके लिए ही मैं मेहनत करती हूँ, क्योंकि मैं खुद को पैम्पर करने के लिए कुछ मौका नहीं छोड़ती हूँ कि ले Samrin तू ये भी डिज़र्व करती है, तू वो भी डिज़र्व करती है। क्यों कोई मुझे खुश रखने के लिए कुछ करे, मैं क्यों किसी और के ऊपर डिपेंड हूँ कि कोई मुझे आसरा में रहूँ, वो चीज़ दिलाए, ये चीज़ करे, चाहे वो मेरा बाप ही क्यों ना हो, क्यों, किस लिए, पता नहीं क्यों। पर जब भी आप लो फील करो, शॉपिंग करते हो तो इतनी खुशी मिलती है। और ये सारी लड़कियों के साथ ही होता है। बल्ले बल्ले मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ।
अपनी खुशी का ज़रिया जिस दिन आप खुद बन जाओगे ना, तो कोई भी आपको रुला नहीं पाएगा। एक सिस्टर ने मुझे पूछा था मैं जो इयररिंग्स पहनती हूँ कौन सा ब्रांड का है। ये सारे इयररिंग्स तनिष्क का है और मैं गोल्ड का ही पहनती हूँ और मेरे को कुछ और चीज़ का नहीं देखोगी। ये मेरा डेली वेयर के लिए सिंपल सा है और मुझे अच्छा भी लगता है।
The next day.
सो गाइस, मैं कल घर आके बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गई थी, जिसके कारण मैंने शूट नहीं कर पाई, आप लोगों को नहीं दिखा पाई मैं मिनीसो से क्या-क्या लेके आई। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। साउथ सिटी मॉल जो जाते हो या फिर कोलकाता से हो, पॉपकॉर्न ज़रूर ट्राई करना। ये ना बहुत ही टेस्टी था। दो डब्बा लाई थी, एक तो मैंने कल रात में ही खा लिया था, बहुत यम था। मिनीसो में सिर्फ क्यूट चीज़ें नहीं, बहुत सारे ऐसे चीज़ें मिल जाती है जो आपको बहुत टाइम तक चलता है एंड मुझे लगता है पूरा पैसा वसूल वाला चीज़ें मिलती है। जैसे कि कॉटन पैड हो गया, इतना बड़ा रहता है, आप बहुत टाइम तक यूज़ कर सकते हो। अगर हेयर ब्रश चाहिए ना अच्छा वाला एकदम, कि आपका स्कैल्प हेल्दी रहे, हेयर में ब्लड सर्कुलेशन हो, हेयर ब्रेकेज ना हो, मिनीसो का ब्रश ट्राई करना बहुत अच्छा होता है। Two hundred seventy rupees, three hundred में मिल जाता है। और ये जो शावर ग्लव है ये भी बहुत अच्छा है। ये ना पूरा जो डेड सेल रहता है वो पूरा रिमूव कर देता है। मेरे पास पिंक था, बहुत पहले किया था, लिया था मैंने, वो थोड़ा ख़राब हो गया है तो इसलिए मैंने दोबारा ले लिया। मिनीसो में जो रूम फ्रेशनर रहता है ना, उसका क्वांटिटी अच्छा रहता है। टू हंड्रेड उसका दाम रहता है, पर उसका क्वांटिटी मार्केट में जो अदर्स ब्रांड का मिलता है उससे बेटर रहता है, इसलिए मैं लेती हूँ। आज एक पीस था तो मैंने एक पीस उठा लिया। एंड कैंडल बहुत अच्छा रहता है, रीज़नेबल प्राइस में ही मिलता है, टू हंड्रेड के थ्री हंड्रेड के आसपास में मिल जाता है। एंड जो नो स्ट्रिप है जिसमें black heads white heads remove हो जाता है, वो तो मुझे बहुत ज़रूरत पड़ती है, इसलिए मैंने ले लिया। ये ना बबल वाला ना कुछ मुझे मिल रहा था, ये ना आप अपना कबर्ड में रख सकते हो, जिससे स्मेल अच्छा भी रहता है और फ्रेश रहता है कपड़ा। तो ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करूँगी, देखती हूँ कैसा है। जैसा होगा मैं आप लोगों को आगे मैं बताऊंगी। और ये छोटू छोटू सा क्यूट क्यूट सा मेकअप रिमूवर जो मैंने ले लिया है कि ताकि मैं बैग में रख सकूँ, कभी अगर ज़रूरत पड़े ट्रैवल में कहीं गए तो यूज़ हो सकता है। एंड ये मुझे क्यूट सा लगा, बहुत ही सॉफ्ट इसका मटेरियल है। जब भी आप शावर करोगे तो शावर जेल से अच्छे से आप स्क्रबर कर सकते हो, बॉडी को क्लीन कर सकते हो, इसलिए मैंने लिया है। एंड सबसे बेस्ट है वो है मिनीसो का आपका सीट मास्क। इससे अच्छा सीट मास्क दुनिया में कोई नहीं है। मैं मिनीसो का ही ब्रांड का यूज़ करती हूँ, मेरे पास बहुत है, फ्रिज में कम से कम मेरे पास बीस पच्चीस होगा। और आज मैंने तीन लिया है, जो क्यूकम्बर मेरा ख़त्म हो गया था, एक मैंने लिया है वो टाइगर वाला लिया है और दूसरा लिया है वो मैंने हैंड वाला मास्क लिया है, वो मैं यूज़ करूँगी इसलिए क्योंकि अभी मंथ का लास्ट चल रहा है तो सेल्फ मेंटेनेंस तो भी तो कुछ चाहिए ना, तो घर पे ही मैं पेडिक्योर मैनिक्योर कर लेती हूँ। और ये देखो, ये जो पेन मैंने दिखाया था नहीं था ब्लू कलर का, तो मैंने ब्लू कलर छोड़ के पिंक कलर का ले लिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्यूट लगा था। पर पहले तो मैं पाँच रुपये में ख़रीदती थी स्कूल में, यहाँ पे लगा एक सौ सत्तर। एक्सपेंसिव है बट शौक के आगे तो चलता है, तो मैंने ऐसे ही लिया है। कभी-कभी मैं यूज़ करूँगी क्योंकि ये देखते ही ना मुझे लेने का बहुत ज़्यादा दिल था, इसलिए मैंने ले लिया है। और एक क्यूट सा बर्बी लिखा हुआ था, तो यहाँ पे ना नेल कटिंग करने के लिए दो नेल कटर रखा हुआ है, छोटू छोटू सा क्यूट सा है, तो ये भी बहुत ज़्यादा क्यूट था। miniso है मतलब क्यूट चीज़ें ही मिलेगी, तो ये भी मैंने लिया था, उतना ज़रूरत नहीं था पर मैंने ले लिया है। अब मेरा शॉपिंग बैग में ना दस बीस रुपये ऐसा मिल जाता है, मैं बहुत खुश हो जाती हूँ कि पता नहीं कितना मुझे मिल गया है। वैसे तो ज़रूरत का सामान ये तीन ही चीज़ ही था, एक ग्लव था, नोज़ स्ट्रिप था और मुझे एक हेयर ब्रश लेना था, और बाकी जो सारे चीज़ें लिए हैं वो तो क्यूट के चक्कर में ले लिया है और ऐसे भी ले लिया है, बाकी टाइम पे काम आ जाएगी। अब miniso कोई जाए और एक दो सामान लेके आए ऐसा तो हो नहीं सकता है। रोज़ मुझे डायरी लिखने की आदत है, अब कलरफुल पेन से डायरी लिखूंगी तो चीज़ें याद भी रहेगी, थोड़ा अच्छा भी लगेगा। और थोड़ा बहुत सामान लेने गई थी, कुछ थोड़ा ज़्यादा कर लिया, पर ठीक है। आप लोगों को कैसा लगा, कौन सा चीज़ आप लोगों को अच्छा लगा, कमेंट करके मुझे बताना। एंड वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि वीडियो यहीं पे मैं ख़त्म कर रही हूँ। और जो लोग चैनल पे न्यू हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। और आज का ब्लॉग आप लोगों ने एंजॉय किया कि नहीं ये भी मुझे फीडबैक में बोलना। और मैं आप लोगों से मिलती हूँ कहाँ, कमेंट बॉक्स में, और आप लोगों से मिलती हूँ मैं अपना नेक्स्ट ब्लॉग में भी। तो बहुत सारा प्यार, अच्छे से रहो, खुश रहो, be happy, be confident, love you all, bye.